हेलो दोस्तों, BAGDWA एसबी के EDUCATIONAL PlATFORM पर आप सभी का स्वागत है। हम एक ऑर्गेनाइजेशनल सीरीज शुरू कर रहे हैं जिसमें पिछला टॉपिक था वर्ल्ड बैंक ग्रुप और आज का हमारा टॉपिक है आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। दोस्तों, आईएमएफ का जो ओरिजिन है वो ब्रेटन वुड्स एग्रीमेंट में हुआ था और आपको पता है कि ब्रेटन वुड्स एग्रीमेंट हमने पिछले टॉपिक में डिस्कस किया था। ब्रेटन वुड्स एग्रीमेंट में एक सिस्टम निकल के आता था, आया था, उसे बोला जाता है ब्रेटन वुड्स सिस्टम। और ब्रेटन वुड्स सिस्टम जो है वो एक्चुअली फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को लेके है और इस सिस्टम के लिए एक कॉन्फ्रेंस बुलाई गई थी चार जुलाई से उन्नीस जुलाई, सॉरी चार जुलाई से बाईस जुलाई उन्नीस सौ चौवालीस तक। और ये जो कॉन्फ्रेंस थी ये ब्रेटन वुड्स में हुई थी जिसमें 45 देशों ने भाग लिया था। आईएमएफ का जो डिस्कशन है वो 4 जुलाई उन्नीस सौ चौवालीस को किया गया था, लेकिन इसका जो सारे कंट्रीज जिस बात के लिए सहमत हुए थे उन सारे देशों ने वापस अपने देशों में जाके 27 दिसंबर 1945 को रेटिफिकेशन किया था और सबसे पहले रेटिफाई करने वाले देशों की संख्या थी 29। और नेक्स्ट अब हम लोग इसके फंक्शंस देखते हैं दोस्तों। इसके फंक्शंस की अगर बात करें तो ये दो तरीके के फंक्शन हैं इसके। एक तो है ग्लोबल ग्रोथ और एक है कंट्रीज़ की इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, डोमेस्टिक और ग्लोबल लेवल पे। अब दोस्तों इकोन ग्लोबल ग्रोथ का मतलब क्या है? ये चाहता है कि पूरे दे-, पूरी दुनिया की जीडीपी बढ़े और वहाँ पे इकोनॉमिक स्टेबिलिटी रहे। और दूसरा काम ये करता है, सारी इकोनॉमीज हैं उनका सर्विलेंस करता है और अगर किसी देश के पास बीओपी क्राइसिस आ जाता है, बीओपी क्राइसिस हम लोग नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ेंगे, तो उनको फाइनेंशियल सपोर्ट करता है, मतलब उनको लोन देता है। लेकिन बस हमें यहाँ एक बात यहाँ ध्यान रखनी है कि जो ये लोन देता है वो कंडीशनल होता है। कंडीशनल में दो तरीके की कंडीशन होती है इसकी। एक तो ये जिस देश को लोन चाहिए उससे कोलेटरल सिक्योरिटी माँगता है, गोल्ड हो गया, अदर कोई भी सिक्योरिटी जिसको लिक्विडिटी में जल्दी कन्वर्ट किया जा सकता है। और एक ये उस कंट्री को पॉलिसी रिफॉर्म करने के लिए कहता है। अगर मान लो वहाँ पे प्राइवेटाइजेशन पे टैरिफ्स हैं तो इसको उस देश को बोला जाएगा भी आप अपने कंट्रीज जो डोमेस्टिक मार्केट है उसमें प्राइवेटाइजेशन को बढ़ावा दें और इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के जो टैरिफ्स हैं उनको भी कम करने के लिए कहा जाता है। और जो करेंसी में अगर डिवैल्यूएशन की ज़रूरत है तो इसके लिए भी एडवाइस करता है। तो इस तरीके से इसकी जो सिक्योरिटीज़ हैं, सॉरी इसकी जो सपोर्ट है वो कोलेटरल टाइप, सॉरी कंडीशनल होती है। और नेक्स्ट अब हम देखते हैं इसके अदर कुछ और फैक्ट्स पे बात करते हैं। तो दोस्तों इसकी जो करेंसी है वो स्पेशल ड्राइंग राइट्स है, एसडीआर, जिस पे हम लोग एक अलग से टॉपिक देखेंगे। एक तो बीओपी है और एक एसडीआर है, दो टॉपिक अलग से देखेंगे हम लोग। एक कोई भी इंस्टीट्यूशन बनता है तो उसका अपना एक डॉक्यूमेंट होता है जिसको अपने लोग चार्टर बोलते हैं। तो इसके डॉक्यूमेंट में जो था उसमें जो आर्टिकल्स डाले गए थे, मतलब आर्टिकल्स ऑफ एग्रीमेंट जो था उसमें कुछ प्रोविजंस डाले गए थे जिन पे हम लोग बात कर लेते हैं। एक था to promote international monetary cooperation. ये लोग इसमें जो पहला प्रोविज़न है वो इंटरनेशनल मॉनेटरी कोऑपरेशन के लिए है और इंटरनेशनल मॉनेटरी कोऑपरेशन की जो समस्या आई थी वो सेकेंड वर्ल्ड वॉर में आई थी। आपको पता है सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान सभी कंट्रीज़ ने अपने डोमेस्टिक मार्केट में टैरिफ्स बढ़ा दिए थे, दूसरे देशों से इंपोर्ट कम कर दिए थे, इसलिए दूसरे देशों की करेंसी का डिवैल्यूएशन हो गया था। और इंटरनेशनल ट्रेड को सपोर्ट करता है, हाई एम्प्लॉयमेंट की बात की गई है, एक्सचेंज रेट स्टेबिलिटी की बात की गई है, एक्सचेंज रेट क्या होता है ये भी एक अलग से टॉपिक हम लोग डिस्कस करेंगे। और sustainable economic growth, sustainable word जब भी लग जाता है तो मतलब इसका मतलब ये है कि जो वर्तमान जनरेशन है उसके पास जो भी रिसोर्सेज हैं वो रिसोर्सेज इस तरीके से यूज किए जाएं कि इस जनरेशन की भी ग्रोथ हो जाए, इस जनरेशन की भी ग्रोथ हो जाए और फ्यूचर की जो जनरेशन है उसके पास नेचुरल रिसोर्सेज की कमी ना पड़े, जैसे कि मिनरल्स हो गया, एनर्जी रिसोर्सेज हो गए, ईटीसी। और अगर कोई भी कंट्री फाइनेंशियल डिफिकल्ट में फंस जाता है, मतलब कि जैसे मान लेते हैं एक देश किसी देश से इंपोर्ट करता है और उसी से एक्सपोर्ट भी करता है, तो अगर मान लो वो पैसे चुकाने में असमर्थ है, यानी इंपोर्ट के लिए जितने पैसों की ज़रूरत है उतने पैसे अगर उसके पास नहीं है, तो ऐसी सिचुएशन में ये उसको लोन देता है, जो कि हमने पीछे डिस्कस किया था। तो किसी भी कंट्री के पास अगर फाइनेंशियल क्राइसिस अगर आ जाता है, मतलब कि वो दूसरे देशों के रीपे नहीं कर पाता है, तो ऐसी सिचुएशन में ये उनको लोन प्रोवाइड करवाता है। Thank you.